खबर लाते हार जिले की केंचकी कोयल और औरंगा नदी के संगम तठ पर इस्थित वनवी भाग के विश्रामगार से हैं जहां दनीव्ज रेवल्यूशन जनता की आवाज के तत्तोधान में पलामू यम लाते हार जिले की यूटूबरों ब्लोगरों, सोशलिस्ट, न्यूज चैनल के समवादाताओं के लिए एक समान समारोह का आजन किया गया यह कारिकरम दनीव्ज रेवल्यूशन चैनल के संस्थापक अजय सिंग चेरों के द्वारा वैसे कॉंटेंट की रेटरों के लिए एक नई परंतु सांदार पहल है जो सोशल मीडिया के छेत्रे में यूटूबर, ब्लोगर की रूप में अपने भागे को अजमा रहे हैं दिन रात मेहनत कर रहे हैं, संघसरत हैं किन्तू उचित मर्क दर्संद सार्थक सहयो का भावयम आर्थिक स्वावलंबर नहीं होने के कारण जो अपने अंदर की पर्तिभा को निखार नहीं पा रहे हैं उनके अंदर की पर्तिभा को समाजी कस्तर पर प्रदर्सित करने के लिए एक सार्थक पहल है उन्होंने अपनी तरफ से इन सभी content creator को सम्मानित कर इनके होसले को नई उडान भरने का सुबहसर प्रदान किया है आगे वैसे परतिभावान युवा युवतियों जो social media के छेतरे में अपना भाग याजमाना चाहते हैं अपनी परतिभा का लोहा मनवाना चाहते हैं वैसे इवाक युवतियों के लिए चैनल वर्दान बनकर काम करेगी आपको बताते चले यह सासर कदम उठाने वाले अजय सिंग चेरो खुद एक socialist है जो समाज के सेवा करते हैं सोसल मीडिया के जरिये छेतरे में एक नई मुकाम अस्थापित किया है इन्हें मालूम है कि छोटे अस्थर के कॉंटेंट की रेटरों के लिए संघस करना कितना मुश्किल है अपने संघस की दिनों को याद करते हुए आज की वापिणी को स्वामलंबन बनने के उदेशों से हर संभा मदद करने का फरोसा दिराया उन्होंने कहा कि जो कठिनाई मुझे जहलनी पड़ी है मेरी कोशीद रहेगे कि आप सबों को अधिक से अधिक सुझाओ उपलब्द करा सकूँ और नए इतिहास बनाने का रास्ता प्राप्त कर सकूँ इनके सार्थक पहल को अपस्तित प्रमुक सोसलिस्ट आदात समाज पार्टी परदेश संगठन सचिव नागमनी रजग समाज सेवी रोहित कुमार एडिटर लक्षमान एवं राहूल कुमार यूटूबरों के लिए महतपूर्ण ख्याती प्राप्त मनिश कुमार जो के छेत्रे में मुकाम अस्थापित किये हैं जाल का ने राइव मिंसित गरोख ऍेटर को मार्ग्य रॉस स्ट प्राप्त कि किया उपस्तित मा arbeड़सों के मारध षिए हैं एक नई उर्जा के साथ हम सब चैनल के मांग दर्सन में अपनी आगाज को अंजाम तक पहुंचाएंगे वह इंडिलामर पितांबर प्रखंट से रासिद अनवर चैनपूर प्रखंट से जीचेंद्र चोधरी सद्रप्रखंट मेदिनगर से संतोष कुमाज सिंग यहां भ अभिकरम कुमार सोचल मीडिया पर अपना परचंब लहराने के लिए आतूर है केचकी संगम अस्तल से दन्यूज रेवलेशन समवादाता सनी कुमार सिंग के खास रिपोर्ट नमस्कार आप देख रहा है दा न्यूज रेवलेशन मैं सानी कुमार सिंग अभी केचकी संगम नदी के तट पर जो है कि सभी दा न्यूज रेवलेशन के परिवार सदसे गन यहां पर उपस्तित हैं और जो है कि 15 अगस्त गुजर जाने के बाद अब एक नई तयारी और एक नया सोच के साथ बैठक की गए जिसमें संस्थापक अजय कुमार सिंग जी उपस्तित हैं और भी जितने भी चैनल के इडिटर गैमरामैन यो क्या स इस्टूडियो में जो काम करते हैं वह सब अपनी अपनी राय और जो कमी जो है ओ जो है कि एक दूसरी के साथ साजा कर रहा है क्या समस्या होता है यह चैनल में काम करने कि प्रिपोर्टर के साथ कितना परिशानी हुआ क्या समस्या हैं वो सभी रिपोर्टर आ करके अपनी अपनी समस्या को जो है कि चैनल दन्यू जुरी लेशन के संस्थापक अजय कुमार सिंग के साथ अपना सेर कर रहे हैं मैं उनसे आंसर सबसे पहले सर आप ये बताईए कि चाहूंगा और हमारा चुकि हम भी एक सोसल मीडिया के रिप्रेजेंटेटिव थे और आज हमने जिनको जिम्मेवारी दिया है या फिर हम उस चीज को समझ सकते हैं चुकि हम भी कहीं न कहीं एक यूटूब क्रेटर थे और आज जो हमारे समाज में जो विभीन गाउं में जो छोटे-छोटे जो यूटूबर्स हैं उनके साथ क्या समस्याएं होती है उसके दिलो दिमाग को हमने पढ़ा और आज सभी को एक साथ एक जगा पर बुलाकर हम ये संदेश देना चाहते हैं कि आपके साथ समस्याएं बहुत आएंगे लेकिन समस्याओं के साथ कैसे लागे बढ़ना है उस पर हम लोगों ने विस्तार रूप से चर्चा किया क्योंकि हमने कई ऐसे यूटूबर्स से आज मिला जो किसी भी कारण चाहिए वह एक्यूपमेंट के लिए वह एक्यूपमेंट के कारण वह अपनी बातों को नहीं रख पा रहे थे या उनके पास सुविधाएं हैं जो डिजिटल मीडिया को क्रेट करने के लिए सोशल मीडिया को क्रेट करने के लिए जो सुविधाएं चाहिए होगी वह सुविधाओं सब्सक्राइब कर गए Lindy तो इसको हम लोगों ने मोटिवेट किया और उसको उपर किया जो ऊनसुद के साथ सोना परका ये सतीय तो इसलिए हम लोगों ने बुलाया सभी को और सब के विचारों को जाना और उनके विचारों के साथ हम ये अपने आपको रिलेट किया और उनको अपनी समस्यां सुनाया उनकी समस्यां हम सुने और उनको उस लायक आज हम लोग बनाने की कोशिस कर रहे हैं जो सायद कम लोग इस चीज़ को कर पाते तो लोगों को बुलाने का और लोगों को मोटिवेट करने का मेरा यह है उदेशय था कि जो भी यूटुवर्स थे जो भी यूटुब या फिन वीडियो क्रियेटर्स है सोसल मिडिया में इन्फुलेंशर हैं उनको हम लोग मोटिवेट किये और आज से उनको प्रेडित किये कि आप आगे आएए, हम आपके साथ हैं, आपकी जो समस्या हैं वो आप हम तक share करिए, जहां तक हम सभी से बन पाएगा, उस समस्या के निदान के लिए हम लोग हमेशा तत्परता के साथ खड़े हैं, और लोगों ने उसी तरीके से, जितने अभी हाँ, युवा दिख रहे हैं इदर आगे फिसे, वो काफी motivate हुए और उनके अंदर वो मैंने देखा, एक उत्साह देखा, कि अब वो running stage में फिर से आएंगे, और जो छोड़ चुके थे social media को, वो फिर से वापस आएंगे platform पे, और हम सभी एक साथ मिलकर, social media परिवार तयार करेंगे, और अपनी ताकत को दिखाने का प्रयास करेंगे, और उसको एक ताकत के रुप में लेकर, हम लोग उसी energy के साथ आगे बढ़ने का कोशिस करेंगे, तो जिस तरह से इन्हों ने बताया कि अपनी ताकत के साथ जो है कि फिर से ground में पुना जो है कि सभी को motivate कि लेकिन ऐसे संस्थापक देखने को बहुत कम मिलते हैं, जो कि अपने team के साथ बैठ करके एक दिवस्य मिटिंग करते हैं, और आगे इस channel को जितना बिस्तार से हो सके चलाने के लिए state level तक ले जाने के लिए कि काफी संगर्स में लगे हुए है, जो कि अभी आप तमाम जो है कि राइटर है हमारे इस channel के जो लेखक है, वह भी उपस्तित है, मैं इनसे भी जानना चाहूंगा, यह बताइए आपके जो reporter है, ओ आते हैं, news coverage करके भेजते हैं, तो कभी-कभी तो आप देखते होंगे कि लिखावड जो है कि कहीं गलस है, आप क्या देखते है, reporter में क्या कमी अशा दिखता है जो कि लिखावड के लिए करके, पहले तो हम तो कहीं कि जो हमारे reporter होते है वे तो रिपोर्ट तेयर करते हैं, वीडियो तेयर करके और भेजते हैं, वीडियो का दाहर पर वहां के जो समस्या हता है, तो उस बिशय का नुसार है, बनाना पार था ल बनाना है उसी के अनुकुल हम जासे अपना वीडियो के माधेम से देखकर क्या लिख लेते हैं जी क्योंकि हम भी तो इसी चैनल का है हम लोग तो सब एक ही चैनल के परिवार हैं तो कभी-कभी ऐसा होता है कि लिखने में कहीं-कहीं संचेप में अगर आता है बात तो उसे सजावत लिखने का जो तरीका है जो सजावत होनी चाहिए ओ तो रिपोर्टर के अंदर हर रिपोर्टर के अंदर होना चाहिए कि ताकि जो है कि नियु जाए और जो है कि असानी से जो है कि वह रिलीज हो जाए तो इस पर आप सर क्या कहना चाहिए इसके लिए जहाना से ब सबसे पहले सर आप अपना दिया है मेरा नाम राहुल क मारबा सबसे पहले दनेवाद करता हूं अजयक क्मर शींग जी को कि ऐसे कार्यों को यह यूटूबर को इतने अच्छा प्लाटफर्म देने को आगे बढ़ें ठीक है और अज अब प्रफेशनल में विडिवाटर हूं न्यूज चानल में काम कर चका हूं ठीक है मैं उन चैनलों को तरह आप नहीं ले सकता ठीक है लेकिन अभी में न्यूज रेवलेशन परिवाटर में जून चुका हूं ठीक है और मेरा यही चीज है कि जो मेरा एक्स्परियेंस है वीडियो एडिटिंग का जो इस तरह पर काम होता है उसको यूटूब लेकर आने का जब हम चीज को सिखरें ऑ गेउस क्या अगर ओर एड टूर कुझ को कर लेंगे है किस तरह से क्या से क्या टेक्नेक्स है क्या स्थक्षे होते हैं ते किस तरीक से इसको एडिट करना है हम लोग को ठेक है वो सब सारा चीज हम टेक्निकली सब्पोर्ट करेंगे सारे लड़कों को मेरे तरब से क्योंकि हम टेक्निकल बंदात हम ज्यादा बोलेंगे नहीं बाके धन्य वाद है अब हमारे बी जो है कि सोसल मेडिया प्लेटफॉर्म में काभी मैं इनसे भी बाक्षित करूँगा सर सबसे पहले आप अपना नाम बताईए नागमनी रजक नाम होगा जी सर आँ सोसल मीडिया जो है कि आप बहुत दिन्यों से जह कि उससे चला रहे हैं तो क्या यह सर इसमें बताईए सर कि क्या ऐसा प्लेटफॉम इसमें क्या ऐसा बद अब देख सकते हैं नेशनल न्यूज चैनल का क्या हालत है किसी एक सताधारी पार्टी को पकड़ कर और उसी का न्यूज को गलत को भी सही जो है प्रूफ करने का प्रयास करते हैं तो उस बीच में अगर दन्यूज रिवलिशन जिसका हम लोगों ने बहुत तरीके से यूटूब चैनल दन्यूज रिवलेशन का संस्थापका जैसिंग चेरोजी ने यह शुरुवात किया है यहां पर अच्छा न्यूज चैनल बना लेका और जो लोगों से मिटिंग किया है जो यूटूबर से जो कहीं न कहीं इंफुलेंस रखते हैं पुरे पलामों में तो आपके पास content है जो socialist में आपका experience है जिस फिल्ड में वो आप अपने तरीके से समाज को दे सकते हैं तो यह social media का platform है और यह बहुत बड़ा यूगदान रहेगा इनका social media जिस तरीके से आज काम कर रही है कहीं न कहीं उनके विचारधारा जो चैनल बिक जाते हैं या फिर जैसे आप national media की बात करें तो आप देख रहे हैं कितना अस्तर अपना घटा कर रखें हैं बिके हुए पत्रकार भी कहलाते हैं बहुत लोग तो इसके इनके मुह पे पुना चैनल के स्थाठापक जो है ज्यां कमार सिंगे से बात करूंगा सर यह बता आपके पास तो इतने सारे रिपोर्टर हैं अपने रिपोर्टर के लिए क्या एक आपने चैनल के मादे जो आप चैनल क्रिए हैं उसमें क्या मतलब कुछ पढ़ाईएगा या फिर ऐसे ही क्यों चलेगा जो हमारी क्वालिफिकेशन थी एंबीए करने के बाद हमने वन येर का मास्ट कामिनिकेशन कोर्स किया और बहुत सारे चैनलों में जो बड़े-बड़े दिल्ली में जो चैनल है इंडिनाशनल चैनल है नाशनल चैनल है उन चैनलों में जाकरके जो अनुभव लिया उसी अनुभव के अधार पर मैं ये महसूस करता हूं कि हमारे भी बंदे जितने हैं जो हमारे चैनल के साथ जुड़े हुए हैं खासकर जो रिपोर्टर हैं उनको मैं अपनी और से पूरी कोशिश करूँगा कि कम से कम जो six month का mass communication का जो courses होता है वो हम इनको बहुत ज का एक repetition है उस repetition को बढ़ाने में इन तमाम रिपोर्टर्स को मैं सहयोग करूँगा उनको एजुकेट करूँगा उनका अपना experience उनके साथ साथ साजा करूँगा और जो हमारे अंदर जो quality है वो quality उनके अंदर कैसे डेबलब हो वो हम अपने the news revolution के सारे परिवार को देना चाह है तो वो हम बहुत जल्द लोगों को अपने साथियों को अपने टीम के लोगों को वो mass communication का course कराने जा रहा है जिस तरह से संस्थापक हमारे इस channel के हैं उन्होंने बताया कि बहुत जल्द रिपोर्टर के लिए जो है कि mass communication का course कराया जाएगा और यह चाहते हैं कि मेरे जित साथ भर करके आए इसी के साथ जो है कि लगे हुए है दा न्यूज रिपोलेशन चैनल संस्थापक दा न्यूज रिपोलेशन के साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंद